हम सवाज के समाज के समी वर्गों को साथ लेके चलते हैं कि हमने नौकरियां दी हैं तो इसमें समी जात सभी धर्ग के लोग इसमें सामिक हमारे नेता निधीश कुमार जी का मानना है कि समाज के हर वर्ग के लोगों का विश्वास और समर्थन लेके ही सरकार को काम करना चाहि नमस्कार स्वाकत आपका लाइब बिहार में मैं हूँ आपके साथ है संजीव सिंग्ग देखें सीता मधी से जेडियू की नव निर्बाचीत सांसद देवेश चंद ठाकून ने कल जिस प्रकार से मुस्लिम और यादव को लेकर के जो बयान दिया था उसको लेकर के बिहार की जराज्ड ती काफी गर्म ठी लेकिन अभी अभी नितीज कुमार के काफी करीबी माने जाने वाले जीडियू के मंतरी बीचय चोधरी ने साफ़ संद रख नराजगी कर दी आठाकून के बियान को ले करके कि हमारे पाटी या सरकार या नेता का सिधान्त है कि हम सवाज के समाज के सभी वर्गों को साथ लेके चलते हैं उदाहरन आपके सामने हैं कि हमने नौकरिया दी हैं तो इसमें समी जात सभी धर्ग के लोग इसमें सामिक इसलिए सरकार की नीती है हमारे गठबंदर की नीती है और हमारे नेता निधीश कुमार जी का मानना है कि समाज के हर वर्व के लोगों का विश्वास और समर्थन लेके ही सरकार को काम करना चाहिए जो हमारे नीतियों और उपलब्दियों में असपष्ट रूप से जलगता है और परिलक्षित होता है तो आपने सुना कि साब तोर पे बीजय चौधरी ने कह दिया है कि हमारी पार्टी जो है वो सब को लेकर आगे बढ़ने का काम करती है चाहे वो रोजगार का मुद्दा हो चाहे किसी भी छेत्र में हो आप लोग ने देखा होगा कि जब हमने रोजगार दिया था तो सभी को रोजगार दिया था सभी जाती धर्म समुदा के लोगों को साथी साथ नोंने कहा है कि इस तरह की बाते नहीं करनी चाहिए आपको बता दे कि देवेस चंद ठाकूर जो की नव निर्वाचीत सांसद है सीता मढ़ी से कल उन्होंने यादब और मुस्लिम को लेकर के ब्यान दिया था और कह दिया था कि अगर कोई भी यादब और मुस्लि करें थे विपक्ष लागतार सवाल खरें करें थे उसके दस्ता रद करने की बात करें थे लेकिन तमाम सवालों के बीच आखिकार जीडियू के तरफ से मंत्री बीजय चौधरी ने साफ साफ पसपष्ट कर दिया है कि ये बाते कहीं भी समाज हित में सही नहीं है उपने अस को सुनाए आप भी अपनी राय परते के डिया कमेंट पूस के माध्यां से में बदा सकते हैं आप देख रहेते लाइब भ्यार बहुत बहुत धन्यवाद